कुछ दिन पहले डियेपी खाद की कीमत बढ़ाई गई तो किसानों की नाराजगी देखने को मिली और सरकार की किरकिरी भी हुई जिसका असर यह हुआ कि किंद्र सरकार ने अब डियेपी खाद पर दोगुनी से ज्यादा सबसिटी बढ़ा कर किसानों को राहत दी है मतलब ये हुआ कि किसान एक बोरी खाद पुरानी कीमत पर ही खरी सकेंगे यानि 1900 की जगा अब एक बोरी डियेपी खाद 1200 रुपए में मिलेगी इस कदम के लिए मध्यप्रदेश के मुख्यमंद्री शवराज सिंग चौहान ने ट्वीट कर पिये मोदी का धन्यवाद जोताया है शवराज सिंग ने लिखा पिये मोदी किसान हितैशी हैं डियेपी खाद की सबसीडी में 140 फीसदी की बढ़ोतरी की गई डियेपी खाद जिसकी कीमते 140 फिरसत बढ़ गई थी और कीमतें बढ़ने के कारण अगर मूल कीमत पर डियेपी दिया जाता तो 2400 रुपया प्रिति बोरी खाद किसान को मिलता लेकिने प्रधानमंत्री जी भारत सरकार 500 रुपया प्रिति बोरी पहले से ही डियेपी पर सबसीडी दे रहे थे अब ये बढ़ी हुई कीमतों के कारण ये 500 रुपया प्रिति बोरी की सबसीडी बढ़ा के अब 1200 रुपया प्रिति बोरी कर दी गई है साथ सो रुपया प्रती बोरी सबसेडी किसान के लिए बढ़ाई गई ये डीएपी पर और इसका परिणाम ये होगा कि चौबीस चौकी बोरी किसान को केवल बारहा सो रुपया में मिलेगी वहीं 36 गड़ के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंग ने भी पीएम का धन्यवाद जताया है रमन सिंग ने पीएम मोदी के कदम को किसानों के लिए एहम बताया बारती जन्दा पार्टी की तेन सरकार द्वारा इतिहासित फैसला खाट की सबसिडी में 140 प्रतिशत की विद्धी मानि प्रधान मंती जी ने निर्णाय लिया जब अंदरास्टी बाजार में डीएपी कीमत अचानक बढ़ गई और ये सबसिडी आज 14,775 करोड का सबसिडी किया इया इस निर्णाय की लिए प्रधान मंती जी का अभार बहुत बहुत धन्यवार वहीं केंदर स्तरकार की द्वारा खाट के दाम ना बढ़ाय जाने का क्रेडिट कॉंग्रिस ने अपने खाते में लिया है 36 गड़ कॉंग्रिस संचार प्रमुक शैलेश नितिन त्रिवेदी ने कहा कि सोशल मेडिया से लेकर कोविट प्रोटोकॉल का पालन करते हुए कॉंग्रिस ने खात की मुल्य व्रिधी का जिस तरह से विरोध किया उसी संघर्ष का नतीजा देखने को मिला है चाहे डियेपी खात की सबसीड़ी बढ़ाय जाने का क्रेडिट कॉंग्रिस ले या बीजेपी खुद को किसान हितैशी बताए लेकिन सब के बीच एक बात तो साफ है किस मुश्किल दौर में किसानों के लिए ये बड़ी राहत जरूर है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस 24 मध्य प्रदेश चतीजगर